Friends, good morning, welcome back to Hindi class. दोस्तों, द्वितीय सत्र में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम द्वितीय सत्र के बारे में बात करने वाले हैं। द्वितीय सत्र में हिंदी विषय में आपको पाठ 9 से लेकर पाठ 16 तक का अभ्यास करना है। आज हम पाठ 9 कैसा शोर यानी कि आवाज़, ये कैसी आवाज़ें हैं, इसका मतलब यह होता है, तो इस इकाई का हम अभ्यास करने वाले हैं। दोस्तों, आप लोगों को मज़ेदार खाने की चीज़ें पसंद होगी, पसंद है ना? तो आज हम इस इकाई में ऐसी ही मज़ेदार सब्जियों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। दोस्तों, इस इकाई में सब्जियां अंदर अंदर बातचीत करती है और क्या बातचीत करती है वो हम इस इकाई में सीखने वाले हैं। तो दोस्तों, ये चित्रकथा है और हम इस इकाई का अभ्यास करेंगे। ओके दोस्तों, चलिए हम इकाई को समझने का प्रयत्न करते हैं। इकाई नंबर नौ, कैसा शोर। फ्रेंड्स, अब हम सब्जियों के बारे में माहिती प्राप्त करेंगे। सब्जियों के नाम सबसे पहले हिंदी में सीखेंगे। सब्जियों के नाम: आलू यानी बटाका, प्याज यानी कांदा, टमाटर यानी टामेटू, पालक यानी पालक, बैंगन यानी રીંગણ, भिंडी यानी भिंडी भींडो, करेला यानी कारेला, लौकी यानी दूधी, गाजर यानी गाजर, मिर्च यानी मरचू, अदरक यानी आदू, लहसुन यानी लसण, भिंडी यानी भिंडा, प्याज यानी कांदा, हरी मिर्च यानी कि लीलू मरचू, पालक, लौकी यानी दूधी, नींबू यानी लींबू, टमाटर, आलू, गोभी यानी फूल गोभी भी कहते हैं यानी फुलेवर, प्याज, बैंगन, गाजर, मटर, मटर यानी कि वटाना, सलगम, सलगम यानी बीट, शिमला मिर्च, गाजर, प्याज, चुकंदर, चुकंदर यानी कि बीट, गोभी यानी फुलेवर, करेला, पत्ता गोभी यानी कि कोबीज, लौकी यानी दूधी, बैंगन, लहसुन, अदरक, खीरा यानी कि काकड़ी, भिंडी, आलू, कुकुरमुट्टा, कुकुरमुट्टा यानी मशरूम, टमाटर, हरी सेम यानी कि पापड़ी, मूली यानी मूळो, मक्का यानी मकाई, मिर्च। यहाँ चित्र में बैंगन, शिमला मिर्च और टमाटर दिखाई दे रहे हैं। यहाँ परवल यानी कि परवल की सब्जी है। यहाँ है मिर्ची है।
बैंगन की सब्जी है। यहाँ अदरक, प्याज, लहसुन है। दोस्तों, हमने यहाँ पे सब्जियों के हिंदी नाम सीखे। अब हम इकाई नंबर नौ कैसा शोर का अभ्यास शुरू करेंगे। इस इकाई में संवाद के साथ चित्रों द्वारा सब्जियों का परिचय दिया गया है। तो आप लोग यहाँ देख सकते हो कि खेत दिखाई दे रहा है और एक आदमी सो रहा है पेड़ की छाया में और वहाँ पे कुआं भी है। तरह तरह की सब्जियाँ आपको खेत में दिखाई दे रही है। अब हम शुरुआत करेंगे। बिरजू चाचा ने अपने खेत में सब्जियाँ बोई थी। किसने सब्जियाँ बोई थी? बिरजू चाचा ने बोई थी, यानी कि बोना, यानी कि बीज को मिट्टी में रोपना जिससे उसमें अंकुर फूटे, और गुजराती में कहते हैं वाववु। दोपहर का समय था। दोपहर यानी कि બપોરનો સમય હતો। बिरजू चाचा पेड़ की छाया में आराम से लेटे थे। लेटे यानी कि सोए हुए थे। कहाँ सोए थे? तो पेड़ की छाया में सोए हुए थे। उन्हें नींद आ गई। उन्हें क्या आ गई? नींद आ गई। तब खेत की सारी सब्जियां खेलने के लिए इकट्ठी हुई और तब खेत में जो भी सब्जियां थी वे सारी खेलने के लिए इकट्ठी यानी कि एकठी हुई। ये सभी खेलते खेलते नोक झोंक पर उतर आई। ये सभी खेलते खेलते नोक झोंक, ये मुहावरे का अर्थ है छेड़छाड़ करना अथवा तो उग्र चर्चा करना। वे सभी अंदर अंदर उग्र चर्चा में उतर आती है। आलू ने कहा, मैं सब सब्जियों में सरताज हूँ। सरताज यानी कि सर्वश्रेष्ठ हूँ। ये किसने कहा? आलू ने यानी कि बटाका ने कहा, सभी सब्जियां मेरे बिना अधूरी है। बच्चों बूढ़ों को मैं बहुत भाता हूँ। भाता हूँ यानी कि बहुत पसंद हूँ, प्रिय हूँ। बच्चों और बूढ़ों को मैं बड़ा ही प्रिय हूँ। चाट, चिप्स, टिकिया जैसी चटपटी और मज़ेदार खाने की चीज़ें मुझसे ही बनती हैं। फ्रेंड्स, आलू में से कौन कौन सी चीज़ें बनती है? तो आलू में से चाट, चिप्स, टिकिया जैसी चटपटी और मज़ेदार खाने की चीज़ें बनती है। शकरकंद ने कहा, शकरकंद यानी कि सक्करियू, उसने कहा कि मैं आलू का मित्र हूँ, मैं आलू का दोस्त हूँ, मुझे भी लोग बहुत पसंद करते हैं। तब मटर ने, मटर के दाने उछलकर बाहर आ गए। मटर के दाने यानी कि वटाणाना दाना उछलकर बाहर आ गए और कहने लगे, हमें भूल गए?
कई प्रकार की सब्जियां, पुलाव और चटपटी कचौड़ी की जान है हम। देखो, कचौड़ी और तरह तरह की सब्जियों में और पुलाव में क्या हम इस्तेमाल करते हैं? मटर के दाने का इस्तेमाल करते हैं। उसी समय लौकी और गाजर कूद पड़े। लौकी यानी कि दूधी और गाजर भी बीच में कूद पड़े, यानी कि बीच में बोल उठे। रायता, कोफ्ते और हलवा हमारे बिना कैसे बन सकते हैं? लौकी बोली। गाजर ने बात काटते हुए कहा, बात को काटते हुए गाजर ने क्या कहा कि हलवा तो मेरा भी बनता है, मेरा रंग रूप देखा है, कितना सुंदर लाल रंग है मेरा। गाजर का रंग कैसा है? लाल। नाम सुनते ही मुंह में पानी आ जाता है। मुंह में पानी आना यह एक मुहावरा है जिसका अर्थ होता है कि खाने की तीव्र इच्छा होना, यानी कि हलवे का नाम सुनते ही लोगों के मुंह में पानी आ जाता है, खाने की इच्छा हो जाती है। मुझे खाने से लोग स्वस्थ रहते हैं। यह सुनकर बंद गोभी यानी कि कोबीज आगे आई। मैं भी आरोग्य के लिए उपयोगी हूँ, यानी कि मैं भी स्वास्थ्य के लिए उपयोगी हूँ। सब्जी के अलावा कचूमर और सलाद में भी मेरा स्थान है, यानी कि लोग सब्जी बनाने के अलावा कचूमर और सलाद में भी मेरा उपयोग करते हैं। मिर्ची पीछे क्यों रहे? वह भी कहने लगी, सभी चुप हो जाइए, मेरे बिना आप सबकी क्या कीमत है? कीमत यानी कि मूल्य। मिर्ची ने कहा कि मेरे बिना तुम्हारी क्या कीमत है? मेरे बिना सभी सब्जियां फीकी है। फीकी यानी कि स्वाद रहित है। मैं पतली और चुस्त हूँ। भिंडी भी अपनी कोमलता और अनूठे स्वाद की प्रशंसा करने लगी। भिंडी ने क्या कहा कि मैं पतली हूँ और स्फूर्तिली हूँ। वो अपनी कोमलता और अनोखे स्वाद की प्रशंसा यानी कि तारीफ करने लगी। अब करेला कैसे चुप बैठता? वह बोलने जा रहा था तो टमाटर ने उसको बीच में ही रोक दिया। तेरा नाम सुनते ही बच्चे दूर भागते हैं। मेरा खट्टा मीठा स्वाद सबको प्यारा लगता है। यह बात सुनकर करेला चिल्लाया और बोला, सिर्फ रंग रूप ही काफ़ी नहीं है, ज्वर जैसी बीमारियां ठीक करने में लोग मेरा प्रयोग करते हैं। ज्वर यानी कि ताव, ताव जैसी बीमारी अगर होती है उसमें करेला का प्रयोग करते हैं। आखिर में कलगीदार बैंगन आया। आखिर में कलगीदार कौन आया? बैंगन यानी कि रिंगण आया। उसने सभी को शांत करते हुए कहा, दोस्त, आप सब अपने अपने स्थान पर उपयोगी एवं सही है। मिलजुल कर रहने में ही हमारी भलाई है। सलगम यानी बीट, गाजर, बंद गोभी यानी कोबीज, लौकी, शिमला मिर्च को मिलाकर बनाया कचूमर लिज्जतदार होता है। लिज्जतदार यानी कि स्वादिष्ट होता है। आलू, शकरकंद, फूलगोभी, भिंडी से बनी सब्जी मनभावन बनती है। मनभावन यानी कि मनपसंद बनती है। मिर्च, धनिया, अदरक जैसे मसाले रसोई में स्वाद और सुगंध प्रदान करते हैं। दोस्तों, स्वाद और सुगंध कौन प्रदान करता है? तो मिर्ची, धनिया, अदरक जैसे मसाले। इस तरह हम एक साथ घुल मिलकर और भी मज़ेदार हो जाते हैं। इतने में बिरजू चाचा जाग उठे। सभी सब्जियां इधर उधर भागने लगी। लौकी, करेला और ककड़ी बेलों पर जा बैठी। बेलों यानी कि लटा यानी वेला। बेलों पर जो सब्जियां होती है उसका नाम है लौकी यानी दूधी, करेला और ककड़ी। कहाँ जा बैठी? बेलों पर। शकरकंद, आलू, गाजर, बीट जमीन के अंदर घुस गए। यानी जमीन में जो भी सब्जियां होती है उसमें शकरकंद यानी शक्करियू, आलू यानी बटाका, गाजर, बीट ये सभी समाविष्ट होते हैं। तो वे सभी कहाँ घुस गए? जमीन के अंदर घुस गए। भिंडी, मटर, बैंगन, टमाटर पौधे की डालियों पर छिप गए। यानी पौधे पर जो सब्जियां होती है वो है भिंडी, मटर, बैंगन और टमाटर। वे सभी पौधे की डालियों में छिप गई। बिरजू चाचा अपने काम में मशगूल हो गए। दोस्तों, आप लोगों ने इस इकाई में सब्जियों के बारे में माहिती प्राप्त की। आप लोगों को सब्जियों के बारे में जानकारी मिल गई होगी। अब हम शब्दार्थ सीखेंगे। शब्दार्थ अनूठा, उत्तम, अद्वितीय। ज्वर यानी बुखार, गुजराती में जिसे हम ताव कहते हैं। काफ़ी पर्याप्त। दोपहर यानी मध्याह्न, गुजराती में जिसे हम बपोर कहते हैं। फीकी यानी स्वादहीन। सरताज यानी सर्वश्रेष्ठ। सम्मान यानी मान। चाट यानी चटपटा व्यंजन, व्यंजन यानी वानगी। आखिर यानी अंत। मज़ेदार, स्वादिष्ट। लिज्जत, स्वाद। पुलाव, सब्जी और चावल से बना व्यंजन। हलवा एक प्रकार की मिठाई।
मनभावन, मन पसंद। अब हम मुहावरे से परिचित होंगे। मुहावरे, नोक झोंक करना, उग्र चर्चा करना, मुंह में पानी आना, खाने की इच्छा होना, बात काटना, बीच में बोल उठना।
विद्यार्थी मित्रों, आप लोगों ने भाग एक में कैसा शोर नामक इकाई का अभ्यास किया। सब्जियों के बारे में आप लोगों ने जानकारी प्राप्त की। इकाई में आने वाले शब्दार्थ और मुहावरे की भी आप लोगों ने चर्चा की। मैं आशा करती हूँ कि आपको इस इकाई में संपूर्ण समझ आ गई होगी। अगले वीडियो में अभ्यास के प्रश्नों की ओर आगे बढ़ेंगे। तब तक के लिए सुरक्षित रहिए। Bye, take care.